नमस्ते सभी को, मैं हूँ सृष्टि और आज के वीडियो में हम कवर करेंगे कि how to increase concentration among anybody, चाहे वो किड्स हो या फिर अडल्ट हो, कोई भी इंसान हो, किसी भी एज ग्रुप में आप बिलोंग करते हो, how to increase your concentration level. तो ये सरस्वती पूजा स्पेशल भी है क्योंकि सरस्वती पूजा हम लोग जानते हैं कि वो विद्या की देवी है एंड विद्या के साथ साथ विद्या को सही तरीके से आगे ले जाने के लिए it's very important for us to have a lot of concentration and calmness in mind. ठीक है, तो आज के कलयुग में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस इजीली अवेलेबल है from a very young age. आजकल के चार पाँच साल के बच्चे के हाथ में भी आराम से आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस दिख जाएँगे। तो इसमें बहुत चांसेस है कि बड़े होते होते उनके अंदर डिस्ट्रैक्शंस के लेवल बहुत हाई हो जाए। उसमें दिमाग को स्टेबल रखना और स्टडीज़ में या किसी भी काम में फोकस्ड रहना थोड़ी सी चैलेंजिंग तो हो ही जाएगी। तो उस चीज़ को सही से कैसे करना है, बहुत पुराने ज़माने से हम जानते आए हैं कि meditation is a way to actually grow your concentration, but it's very boring for a kid और anybody to sit and just blankly आप कुछ थॉट्स uh, के बिना रहो। ये इतना इजी नहीं है और बहुत बोरिंग भी होता है, इरिटेटिंग भी होता है ना, आपके दिमाग थॉट्स की इधर उधर uh, भटका मतलब भटक ही जाएगा, चाहे आप कोई सॉन्ग चला के करो या फिर आप कोई खाली सोच में रखो। इनफैक्ट अगर आप एक एम्प्टी जगह पे एक थॉट के बिना रहने की कोशिश करोगे वो भी मीनिंगलेस लगेगा, क्योंकि कुछ समझ ही नहीं आएगा कि क्या हो रहा है। सो, uh, आपको क्या करना है ना, सेल्फ के साथ में कांटेक्ट में आना है, कनेक्शन में आना है। You have to come in contact with yourself and with the divine in the same time. इसको आप कैसे कर सकते हो? फ़ोन ले लो, उसमें आप पाँच मिनट एरोप्लेन मोड में दे देना ताकि कोई कॉल्स या कोई डिस्टर्बेंस उस टाइम पे ना हो। पाँच मिनट का टाइमर लगा दो एंड टाइमर में बहुत ही सॉफ्ट सा एक ट्यून होना चाहिए, बहुत हार्श ट्यून नहीं होना चाहिए। क्यों मैं बताती हूँ। What you have to do for the next five minutes, आपको कोई भी एक छोटा सा मंत्र चूज कर लेना है। जैसे कि सरस्वती पूजा है तो सरस्वती देवी का मंत्र आप ओम सरस्वती नमः कर सकते हैं, ओम वैंग नमः कर सकते हैं। छोटा सा वैंग जो होता है सरस्वती माता का छोटा मंत्र होता है। कोई भी आप बीज मंत्रस जो होता है ना, उनको वैंग और नमः लगा के छोटा छोटा मंत्रस उनको कर सकते हैं। जैसे लक्ष्मी माता का ओम श्रीं नमः या ओम श्रीं श्रीये नमः, ऐसे बहुत सारे आपको गूगल में ही मिल जाएँगे। आप अगर ऐसे सर्च करेंगे ना बीज मंत्रस तो आपको बहुत सारे मिल जाएँगे। If you want to know, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी मैंने कम्युनिटी में दे के रखा है and my email I D is also there. Better you contact me on WhatsApp. आपका कोई भी छोटा सा इंक्वायरी हो तो I will solve that out. तो उसमें आप uh, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से बोल सकते हो। If I know about that mantra I will try to help you out. तो आप ऐसे छोटे छोटे जो मंत्रास होते हैं उनको पाँच मिनट तक लगातार, फॉर एग्जाम्पल एक स्टूडेंट है, स्पेशली टीन एज ग्रुप में कॉन्सेंट्रेशन इधर उधर जाने के बहुत हाई चांसेस होते हैं, छोटे में भी होता है, बड़े में भी हो सकते हैं, but that is the prime age जिसमें सभी का होता है। So what you can do, पाँच मिनट के लिए ओम वैं नमा, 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 ये लगातार बोलते जाना है। इससे क्या हो रहा है, आपके आईज क्लोज्ड है तो आप कुछ नहीं देख रहे हो, तो सेंस ऑर्गन का सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन जो आईज है उसको आपने पाँच मिनट के लिए शांत स्टेट में लेके चले गए। आप अपना वॉइस में बोल रहे हो, अपने वॉइस को ही सुन रहे हो, किसी चीज़ को टच नहीं कर रहे हो, तो आपका स्किन जो है वो किसी डिस्ट्रैक्शन से दूर है, आईज जो है वो टेस्ट, टंग जो है टेस्ट नहीं कर रहे हो, बात कर रहे हो तो एक मंत्र खुद का आवाज़ सुन रहे, मतलब बोल रहे हो खुद के ज़बान से एंड सुन रहे हो अपने कानों से। तो और स्मेल, आप शांत जगह पे बैठ जाना, ज़्यादा मतलब शोर शराबा ना हो। जैसे कि मैं अभी वीडियो कर रही हूँ तो पूरा शांत है यहाँ पे, वैसे ही कोई एक शांत, थोड़ा बहुत बाहर से आवाज़ें आएंगी, उतना तो नहीं कंट्रोल कर सकते, उतना आप देख लेना। तो एक शांत जगह पे आराम से बैठ के इसको फाइव मिनट्स के लिए एवरी डे करो। For a month do that and tell me if you find a difference और नॉट. ऐसे छोटे छोटे चैलेंजेस लेके ना हम अपने आप को बहुत अच्छा बना सकते हैं और मॉडिफिकेशंस एंड अपडेटेड वर्जन्स अपने आप के अंदर ही क्रिएट कर सकते हैं, अपने आप के ही अच्छे अच्छे वर्जन्स लेके आ सकते हैं एंड खुद को आप बदलते हुए देख के खुद ही बहुत प्राउड महसूस करोगे। So how to increase concentration, this is one of the ways. If you want to know some other ways या आपके पास कोई सजेशंस है तो आप कमेंट सेक्शन पे लिख सकते हो। तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.